Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा सभी 12वीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। स्वागत करने के साथ साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित्त होकर अपने सभी कार्य कर रहे होंगे। और एक और बात कि अपने आप को किसी का गुलाम नहीं रख रहे होंगे, चाहे वो बाजार हो, चाहे कोई वस्तु हो, चाहे कोई व्यक्ति हो, आप अपने अस्तित्व का ख्याल रख रहे होंगे, अपनी पहचान, अपने जो भी सेल्फ एस्टीम है, अस्तित्व है, उसको बहुत अच्छे से समझते हैं, क्योंकि अब आप 12वीं कक्षा में हैं, ठीक है। तो यही सब हम जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिएगा मेरे साथ मैग्नेट ब्रेन्स पर। मैग्नेट ब्रेन्स जो कक्षा 7वीं से 12वीं तक की online school education 100% free provide करता है। हिंदी मीडियम और अंग्रेजी मीडियम की यदि हम बात करें तो kindergarten to class 12 है 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank, insurance, सभी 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 प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप देख सकते हैं। और ई बुक्स और बुक्स भी अवेलेबल हैं, जिसमें बहुत सारे MCQ, sample papers, previous year question paper सब कुछ शामिल है, जो आपकी स्कूल एजुकेशन की एग्जाम्स और प्रतियोगी परीक्षाओं में सहायक सिद्ध होगी। तो इसलिए मैं कहती हूँ कि लिंक पर जाइए और देखिए, उसमें आपके लिए बहुत उपयोगी सामग्री है जो कि आपको लाभदायक होगी, जिससे आप अपनी मंजिल की ओर आगे बढ़ने में सहायक होगी। तो बने रहिएगा हमारे साथ। चलते हैं इस वीडियो की तरफ। हमने अपनी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग 2 का गद्य खंड से चैप्टर 1 या 11 स्टार्ट कर चुके हैं, जिसका नाम था भक्तिन, कंप्लीट हो गया है। अब हम करेंगे गद्य खंड का दूसरा चैप्टर, जिसका नाम है bazar darshan. आप यहां देख सकते हैं कितनी भीड़ है बाजार में, पैर रखने की जगह नहीं है। ऐसी ही स्थिति होती है मार्केट से या बाजार में कि व्यक्ति बिल्कुल जाता है और अपने आवश्यक हो ना हो ऐसी कुछ सामग्री या सामान खरीद लेता है कि जो बाजार की चमक दमक में दिखाई देता है। इसका तात्पर्य क्या हुआ कि आवश्यकता ना होने पर भी हम बाजार के गुलाम हो गए और वस्तुएं खरीद ली। यही कुछ दिखाया है बाजार दर्शन में जैनेन्द्र कुमार जैन जी ने। तो आइए सबसे पहले हम चलते हैं जैनेन्द्र कुमार जी के जीवन परिचय की ओर, जानते हैं उनके जन्म स्थान और रचनाओं के बारे में और साथ ही साथ उनके जीवन से जुड़ी कुछ खास बातें। जैनेन्द्र कुमार जी जाने माने लेखक हैं और जिन्होंने अपने हिंदी साहित्य को बहुत अधिक योगदान दिया है। तो हम नमन करते हैं और चलते हैं जीवन परिचय की ओर। श्री जैनेन्द्र कुमार जैन जी हिंदी साहित्य के सुप्रसिद्ध कथाकार हैं। उनको मनोवैज्ञानिक कथाधारा का प्रवर्तक माना जाता है। मनोवैज्ञानिक कथाधारक, ठीक है, मनोवैज्ञानिक समझते हैं आप, ठीक। तो मनोवैज्ञानिक का कथाधारक भी उनको माना जाता है, ये याद रखिएगा क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा सकता है किसको, मनोवैज्ञानिक कथा धारा का प्रवर्तक माना जाता है? तो जैनेन्द्र कुमार जी को मनोवैज्ञानिक कथा धारा का प्रवर्तक माना जाता है। प्रवर्तक मतलब जिसने स्थापना की हो, जिसने स्टार्टिंग की हो। इनके साथ ही साथ वे एक श्रेष्ठ निबंधकार भी हैं। उनका जन्म सन 1905 को उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ जिले के कौड़ियागंज नामक स्थान पर हुआ। उनकी प्रारंभिक शिक्षा हस्तिनापुर के जैन गुरुकुल में हुई। हस्तिनापुर, हस्तिनापुर क्या है? दिल्ली। उन्होंने वहीं पढ़ते हुए 10वीं की परीक्षा उत्तीर्ण की। तत्पश्चात काशी हिंदू विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा हेतु प्रवेश लिया, लेकिन गांधी जी के असहयोग आंदोलन से प्रेरित होकर उन्होंने बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी और वे गांधी जी के साथ असहयोग आंदोलन में शामिल हो गए। ठीक है, उन्होंने देखो क्या क्या किया। उच्च शिक्षा हेतु वे कहाँ गए? हिंदू विश्वविद्यालय, और प्रवेश भी लिया, लेकिन फिर गांधी जी के संपर्क में आए और गांधी जी के असहयोग आंदोलन से प्रेरित होकर उन्होंने पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। ठीक है, गांधी जी के साथ साथ असहयोग आंदोलन में शामिल हो गए और कई तरह से स्वतंत्रता प्राप्त कराने में उनका भी योगदान है। वे गांधी जी से अत्यधिक प्रभावित हुए। गांधी जी के जीवन दर्शन का प्रभाव उनकी रचनाओं में स्पष्ट दिखाई देता है। गांधी जी सबसे बड़ा प्रभाव क्या हो सकता है? सत्य और अहिंसा, जिनके बलबूते पर महात्मा गांधी जी ने अंग्रेजों को नाक ऊंचा चबवाए, उनको धूल चटवाई। ठीक है, तो इसी तरह के जो विचार हैं उनकी रचनाओं में भी दिखाई देते हैं। सन 1984 में उनकी साहित्य सेवा भावना के कारण उन्हें उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान ने भारत भारती सम्मान से सुशोभित किया। कब किया था? सन 1984 में। 1905 में जन्म हुआ था। ठीक है, 84 में उन्हें साहित्य सेवा भावना के कारण हिंदी संस्थान ने भारत भारती सम्मान से सुशोभित किया। उनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। भारत सरकार ने उनकी साहित्यिक सेवाओं के लिए पद्म भूषण से भी अलंकृत किया। आप देखो, भारत भारती सम्मान, साहित्य अकादमी सम्मान, पद्म भूषण सम्मान से अलंकृत किया और सन 1990 में ये महान साहित्य सेवी संसार से विदा हो गए। तो 1905 से 1990 तक इनका जीवन काल रहा। रचनाएं, जैनेन्द्र कुमार जी की एक कथाकार होने के साथ प्रमुख निबंधकार भी हैं, निबंध भी लिखे हैं उन्होंने। उन्होंने उच्च कोटि के निबंधों की भी रचना की है। हिंदी कथा साहित्य को उन्होंने अपनी लेखनी से समृद्ध किया है। कि हिंदी कथा साहित्य की बात की जाए, लेखनी अर्थात कलम या पेन, तो उन्होंने अपनी लेखनी से हिंदी कथा साहित्य को समृद्ध किया है, तभी तो उनका नाम बड़े ही सम्मान से लिया जाता है। और जिनके जो भी चैप्टर्स हम पढ़ते हैं उसमें साफ साफ नजर आता है कि किस तरह के उनकी विचारधारा थी। उनमें प्रमुख रचनाएं हैं उपन्यास परख, अनाम स्वामी, सुनीता, कल्याणी, त्यागपत्र, जयवर्धन, मुक्तिबोध, विवर्त। कहानी संग्रह है, ये थे उपन्यास। ठीक है, कहानी संग्रह वातायन, एक रात दो चिड़िया, फांसी, नीलम देश की राजकन्या और पाजेब, ये इनके कहानी संग्रह हैं। तो कहानी संग्रह, निबंध और उपन्यासकार के भी वे रचयिता रहे हैं। अब यहाँ पर एक और इमेज आपको दिखाई दे रही होगी, कपड़ों की दुकान है, मार्केट ही मार्केट नजर आ रहा है, भीड़ ही भीड़ नजर आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे मानो कि बाप रे क्या है ये। हाँ भाई, सर्दियों का सीजन है, स्वेटर्स मिल रहे हैं, लेकिन जो बाजार की चमक दमक है वो इस कदर से हम सबको या व्यक्ति को अपनी गिरफ्त में ले लेती है कि उसको पता ही नहीं चलता कि मैं तो किसी का गुलाम हो गया। bazar darshan, पाठ का नाम ही है bazar darshan. bazar darshan अर्थात जो भी बाजार या मार्केट या मेले या जो भी कुछ लगे रहते हैं उसमें किस कदर लोग सब कुछ भूल के बस उसकी चकाचौंध के पीछे भागते जाते हैं, भागते जाते हैं। अक्सर ऐसा होता है कि बिना लिस्टिंग किए यदि हम कहीं मार्केट में चले जाएं या किसी मॉल में कहीं भी एंट्री कर लें तो आप समझ लीजिए कि बस अब तो हमारी जेब खाली होकर ही लौटेगी। हाँ, कुछ समझदार लोग होते हैं, जितनी आवश्यकता होती है उतनी पहले लिस्ट बनाकर ले जाते हैं और उसी के अनुसार खरीदारी करते हैं। लेकिन बहुत से लोग हैं कि चलो वहां दिखेगा ना, हम खरीद लेंगे, और कुछ अनावश्यक चीजें भी खरीद कर ले आते हैं, सिर्फ और सिर्फ चमक दमक के गुलाम हो जाते हैं। अर्थात बाजार किसी को भी अपने आकर्षण में कैद कर सकता है। बाजार किसी भी, चाहे वो बच्चा हो, चाहे युवा हो या बूढ़ा हो, किसी भी धर्म की कोई पक्षपात नहीं करता, सबके लिए संभाव रखता है बाजार। जैनेन्द्र कुमार जी ने स्पष्ट किया है कि बाजार सबके लिए समानता की भावना रखता है, क्योंकि चाहे कोई हिंदू हो, कोई मुस्लिम हो, चाहे कोई सिख हो या ईसाई, बस बाजार चले भर जाओ, वो उसे सबको अपनी ओर आकर्षित कर लेता है और सब उसकी ओर आकर्षित होते जाते हैं, होते जाते हैं, होते जाते हैं और घर आकर देखते हैं अरे बाप रे इतना इतना ले आए। तो जबरदस्ती हुआ है, क्या हुआ कि एक बार यदि आप घर से निकले और बाजार की गिरफ्त में आप आ गए, ठीक है, ऐसा ही कुछ है। अब देखो, जैनेन्द्र कुमार जी ने उपभोक्तावादी संस्कृति और जो दिखावटी संस्कृति है उस पर करारा व्यंग किया है इस पाठ के माध्यम से। उपभोक्तावादी संस्कृति, उपभोक्ता मतलब हम सब जो उपयोग करते हैं वस्तुओं का, ठीक है। तो जिस तरह से व्यक्ति बाजार की वस्तुओं का इस्तेमाल करता है, तो किसी के लिए 10,000 रुपए महीने भी, मतलब कोई व्यक्ति, एक ऐसा भी व्यक्ति होता है जो 10,000 में अपना घर गृहस्थी बाल बच्चे सबको पालन पोषण कर लेता है, और एक व्यक्ति रहता है जो 10 लाख या कई लाख महीने में कमा कर भी उसकी जो प्यास है वो नहीं मिटती है। क्या कारण है इसके पीछे? आवश्यकता से अधिक लालचपन।
ठीक है, वहीं पर यदि बात की जाए तो बाजारों में तरह तरह के, चाहे खाने की चीजें हों, चाहे पहनने की चीजें हों, चाहे डेकोरेशन की चीजें हों, वो एक से बढ़कर एक चमक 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 दिखाई देती है और हम सबको चकाचौंध में गिरफ्त कर लेती है। तो यहाँ पर जैनेन्द्र जी ने यही बताया है कि जागो ग्राहक जागो, किसी भी तरह से हमें बाजार की गिरफ्त में नहीं आना है। जो भी आवश्यक सामग्री है बस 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 वही खरीदना है, किसी भी तरह से हमें गिरफ्त में तो नहीं आना है। देखो, बाजार दर्शन श्री जैनेन्द्र कुमार जी द्वारा रचित एक महत्वपूर्ण निबंध है। ये किस शैली में लिखा गया है? निबंध शैली में, जिसमें गहन वैचारिकता और साहित्य सुलभ लालित्य का मणिकांचन संयोग देखा जा सकता है। इन शब्दों के अर्थ देख लीजिए, जिसमें गहन वैचारिकता मतलब गहरी सोच है, गहरे विचारों की गहन वैचारिकता मतलब बहुत डीपली उन्होंने सोचकर इसकी रचना की है, और साहित्य सुलभ लालित्य का मणिकांचन संयोग देखा जा सकता है, मतलब जो साहित्य में जिस तरह के शब्दों का, जिस तरह के रचना का प्रयोग होना चाहिए, जो सबको अच्छी भी लगे और समझ में भी आए, ऐसी उन्होंने रचना की है। यह निबंध उपभोक्तावाद, उपभोक्तावाद मतलब दिखावटी संस्कृति एवं बाजारवाद के मूल अंतर को बताता है कि आखिर बाजारवाद क्या है, उपभोक्तावाद क्या है। ठीक है, उपभोक्तावाद मतलब दिखावटी संस्कृति, दूसरी तरफ बाजारवाद, तो भाई बाजारवाद चौका चौंध है, चारों तरफ जहां पर देखोगे वहां ऐसा लगेगा ये भी खरीद लूं, ये भी खरीद लूं, ये भी खरीद लूं। हर एक के मन में लालच, हर एक के मन में ऐसी भावना आती कि काश मुझे भी ये चाहिए, मुझे भी ये चाहिए। हम बड़ों को भी ऐसा नहीं कि बच्चा ही जिद करता है, हमें भी लगता है कि ये कपड़े, लेकिन यार थोड़ा सा पैसे कम लग रहे हैं मुझे, नेक्स्ट टाइम तो हम ज़रूर खरीदेंगे। अब यदि कोई वस्तु नहीं खरीद पाए तो हम उदास से बने रहते हैं। फिर घर में पतिदेव कहते हैं कि चलो चलो खरीद लो, तुम उदास ना हो। <laughs> ऐसी भी कभी कभी बातें आती हैं। बच्चे जिद करने लगते हैं और बुजुर्ग भले ही अपनी भावनाओं को सीमित रखें, लेकिन कहीं ना कहीं उनका भी मन करता है। हमें यहाँ पर अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति अवश्य करना है, लेकिन किसी भी तरह से होड़ में नहीं जाना है, ये दिखाया है जैनेन्द्र जी ने। जैनेन्द्र जी ने इस निबंध के माध्यम से अपने परिचित एवं मित्रों से जुड़े अनुभवों को चित्रित किया है कि किस तरह से जो उनके परिचित हैं या मित्रजन हैं वो किस तरह से बाजार की गिरफ्त में आ जाते हैं या कोई भी व्यक्ति बाजार की गिरफ्त में आ जाता है। बाजार की जादुई ताकत कैसे हमें अपना गुलाम बना लेती है। उन्होंने यह भी बताया है कि अगर हम आवश्यकता अनुसार बाजार का सदुपयोग करें तो उसका लाभ उठा सकते हैं, लेकिन अगर हम जरूरत से दूर बाजार की चमक दमक में फंस गए तो वह असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल कर हमें सदा के लिए बेकार बना सकता है। क्या? बाजार। तो क्या कहा है कि यदि हम आवश्यकता अनुसार बाजार का सदुपयोग करें तो उसका लाभ उठा सकते हैं। ठीक है, जितनी आवश्यकता है उस आवश्यकता के अनुसार यदि हम बाजार को उपयोग करें तो वो हमें लाभ उठा, बिल्कुल हमारे लिए फायदेमंद है। लेकिन यदि हम जरूरत से दूर बाजार की चमक दमक में फंस गए, आवश्यकता से दूर मतलब यदि हमें जो भी जरूरत नहीं है, जिस भी चीज की आवश्यकता नहीं है, और यदि हम सिर्फ और सिर्फ बाजार की गिरफ्त में फंस गए तो असंतोष, तृष्णा का अर्थ होता है लालच, ईर्ष्या का अर्थ होता है जलन से घायल कर हमें सदा के लिए बेकार बना सकता है। अर्थात किसी के पास कोई वस्तु है, भले ही हमें उस वस्तु की आवश्यकता नहीं है, लेकिन चूंकि उसके पास है और अच्छी लग रही है तो हमें भी चाहिए। जलन, क्योंकि पड़ोसी के पास है, मेरे पास नहीं है, मेरे दोस्त के पास है, मेरे पास नहीं है, मुझे भी चाहिए। मैं इस पेन से लिख सकता हूं, लेकिन चूंकि उसके पास अच्छा वाला पेन है तो मुझे भी वो चाहिए। मैं इस बैग में अपनी बुक्स रख सकता हूं, लेकिन उसके पास ऐसा बैग है तो मुझे भी वैसा बैग चाहिए। ठीक है, मेरी इस स्वेटर से सर्दी मिट रही है, लेकिन नहीं, मुझे वो जैकेट चाहिए जो मार्केट में सबसे सुंदर आई है या मेरे दोस्त ने पहनी है। तो बस इसमें ईर्ष्या, जलन और जो है असंतोष, मन ही मन व्यक्ति खुश नहीं रह पाता है और हम बाजार की गिरफ्त में होते जाते हैं। और कहीं ना कहीं जब हम आवश्यकता से अधिक खर्च करते हैं तो फिर हमें दुख या हमें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तभी तो कहा गया है, जेते पांव पसारिए तेती लांबी खौर। अर्थात अपनी आवश्यकता अनुसार ही हमें अपने खर्चे ले जाना चाहिए, धीरे धीरे अपने पंखों को फैलाना चाहिए और आकाश में उड़ना चाहिए, ना कि किसी की होड़ पर। अपने आप से प्रतिस्पर्धा, मतलब प्रतिस्पर्धा नहीं करना है, अनुस्पर्धा करना है। पहले मैं चटाई पर बैठता था, मतलब पहले सबसे पहले मैं जमीन पर बैठता था, मैंने चटाई खरीद ली है, अब मैं कुर्सी खरीदना चाहता हूं क्योंकि अब मैं कुर्सी की इच्छा रखता हूं। सीढ़ी दर सीढ़ी, सीढ़ी दर सीढ़ी जब हम चलते हैं, सोफा खरीद लेते हैं, फिर ये हो जाता है साइकिल, पैदल था अब साइकिल ले लिया, मोटर बाइक ले लिया, अब मैं ये खरीदूंगा वो खरीदूंगा। ठीक है, एक घर एक कमरे में रहता था, दो में रहने लगा, चार में रहने लगा, बिल्डिंग बना ली। यदि हम सोचे कि नहीं हमें तो आज ही उछल कर ऊंचाई पर जाना है, तो औंधे मुंह नीचे गिर जाते हैं। तो अपने बाहुबल पर हमें भरोसा रखना है, किसी की होड़ में कदापि नहीं जाना, क्योंकि होड़ विनाश की ओर ले जाती है और जो प्रतियोगिता है वो विकास की ओर। अपने आप से कंपटीशन करना है, नित्य निरंतर आगे बढ़ते जाना है। तो यही उन्होंने कहा है कि यदि हम आवश्यकता अनुसार उसका सदुपयोग करेंगे तो लाभ उठा पाएंगे। इसके विपरीत यदि हम जरूरत से ज्यादा उसकी चमक दमक में फंस गए तो ईर्ष्या की भावना, नफरत की भावना, जलन की भावना, असंतोष की भावना पनपेगी और हम खुश नहीं रह पाएंगे। इन्हीं भावों को लेखक ने अनेक प्रकार से बताने का प्रयास किया है इस चैप्टर के माध्यम से, इस निबंध के माध्यम से।
जैनेन्द्र जी बताते हैं कि एक बार उनका मित्र अपनी प्रिय पत्नी के साथ बाजार में एक मामूली सी वस्तु खरीदने के लिए गए। अब यहाँ पर वो अपनी कथा सुना रहे हैं कि उनके मित्र थे, वो अपनी पत्नी के साथ बाजार में गए एक मामूली सी वस्तु खरीदने, लेकिन जब वे लौट कर आए तो उनके हाथ में बहुत से सामान के बंडल थे। गए थे एक वस्तु खरीदने, लेकिन जब लौट कर आए तो बैग्स ही बैग्स, बहुत सारे बैग्स, है ना। अब क्या हुआ, इस समाज में असंयमी इम्पेशेंस एवं संयमी पेशेंस जिनके पास है, दोनों तरह के लोग रहते हैं। कुछ लालची तो कुछ एकदम सही, कुछ ऐसे जो बेकार खर्च करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी संयमी होते हैं जो फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं। मतलब जो काम का सामान नहीं है तो उसको काम का सामान, फिजूल मतलब जो काम का सामान ना हो, तो कुछ ऐसे लोग हैं जो फिजूल के सामान को फिजूल ही समझते हैं। ऐसे लोग अपव्यय ना करते हुए केवल आवश्यकता अनुरूप खर्च करते हैं। अपव्यय मतलब फिजूल खर्ची, ठीक है। ये लोग ही पैसे को जोड़कर गर्वीले बने रहते हैं। लेखक कहते हैं कि वह मित्र आवश्यकता से ज्यादा सामान ले आए और उनके पास रेल टिकट के लिए भी पैसे नहीं बचे। लो अब देखो, बाजार में गए, पत्नी जी भी साथ गई थी, खरीदते गए खरीदते गए खरीदते गए खरीदते गए। नेक्स्ट डे उनको कहीं जाना होगा, रेल की टिकट तक के लिए उनके पास पैसे नहीं बचे। अब क्या होगा? लेखक उन्हें समझाता है कि वह सामान परचेजिंग पावर के अनुपात में लेकर आया है। समझ में आया कि जितना तुम्हें परचेज करना चाहिए था, जितना तुम्हें खरीदना चाहिए था, तुम तो उससे कहीं ज्यादा सामान ले आए और अब कह रहे हो कि अब क्या करूं यार। तो सोच समझकर हमें काम करना है। बाजार जो पूर्ण रूप से सजा धजा होता है, ठीक है, जो हमेशा सजा धजा रहता है, अपनी ओर हमें खींचता है, वह ग्राहकों को अपने आकर्षण से आमंत्रित करता है, इनवाइट करता है। एड्स, एडवर्टाइजमेंट, विज्ञापन, तरह तरह के, आइए और मौका पाइए, सबसे सुंदर, या ये तो परिधान, तो वस्त्रालय, तो एक के साथ एक फ्री, तो 50% ऑफ, कई तरह के लुभावने ऑफर। 50% ऑफ करके भी उसकी कीमत, मान लीजिए कोई ड्रेस है 1000 की, ठीक है, 1000 की ड्रेस है, अब उसको वो 2000 की करके और कह देंगे 50% ऑफ, या फिर कह देंगे 1 गेट 1 बाय 1 फ्री, ऐसा भी कर देते हैं। तो हमें लगता है अरे वाह इतना बड़ा ऑफर, चलते हैं हम। अरे भाई, कभी भी बाजार या कभी भी मार्केट जो भी रहते हैं वो अपना मुनाफा देखते हैं, हानि तो कभी नहीं देखते। तो बाजार से जो पूर्ण रूप से सजा धजा होता है वह ग्राहकों को अपने आकर्षण से आमंत्रित करता ही है और कि जाओ मुझे लूट लो, आओ मुझे लूट लो। ग्राहक सब कुछ भूल जाएं और बाजार को देखें, उसका मतलब ही है, उसका उद्देश्य ही है कि सब कुछ भूल जाएं, सिर्फ मुझे देखें। बाजार का आमंत्रण मूक होता है, वो किसी को बुलाता नहीं है, लेकिन हाँ आजकल तो रिकॉर्डेड रख लेते हैं कि आइए आइए, ऐसे ऐसे रिकॉर्डेड बजाते रहते हैं मार्केट्स में भी।
अब जो प्रत्येक के हृदय में इच्छा जगाता है और यह मनुष्य को असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल कर मनुष्य को सदा के लिए बेकार बना देता है। लेखक एक और अन्य मित्र के माध्यम से बताते हैं कि ये मित्र बाजार में दोपहर से पहले गए, लेकिन संध्या के समय खाली हाथ वापस आए। दो मित्रों का उन्होंने जिक्र किया। एक मित्र गए अपने पत्नी के साथ, जो गए थे एक सामान लेने, लेकिन जब लौटे तो बहुत सारे बैग्स या बंडल्स लेकर आए। एक और मित्र गए थे जो कि दोपहर पहले गए थे, लेकिन संध्या के समय भी खाली हाथ लौट कर आए। उन्होंने खाली हाथ आने वाले का कारण बताया कि सब कुछ खरीदना चाहता था, इसलिए इसी चाह में कुछ भी खरीद कर नहीं लाया। <laughs> अब उनके पीछे भी एक सबसे बड़ा क्या कारण था जो कुछ खरीद कर नहीं लाए, कि बाजार में इतनी सारी वस्तुएं थी, इतनी सारी चीजें थी कि मुझे लग रहा था कि सब खरीदना है, इसलिए कुछ भी नहीं लाया। ठीक, बाजार में जाने पर इच्छा घेर लेती है, जिससे मन में दुख प्रकट होता है। बाजार के रूप सौंदर्य का ऐसा जादू जो आंखों के रास्ते हृदय में प्रवेश करता है और चुंबक के समान मनुष्य को अपनी तरफ आकर्षित करता है। जेब भरी हो तो बाजार में जाने पर मनुष्य निर्णय नहीं कर पाता कि वह क्या क्या सामान खरीदे। ठीक है, अब जेब भरी है, पैसे हैं तो खरीद लो, हाँ हाँ जो जो तुम्हें लेना है ले लो, बच्चे पत्नी खुश, मजा आ गया। लेकिन सोच समझ कर देखना है कि फिजूल खर्ची नहीं होना चाहिए, क्योंकि महीने भर की कमाई यदि हम 1, 2 या 10 दिन में ही गवा देंगे तो हमारी महीने भर की कमाई कैसे, मतलब जो खर्च है वो कैसे चल पाएगा। ऐसा ना हो कि फिर हमें आगे पछताना पड़े। और होता क्या है कि आंखों के रास्ते हृदय में प्रवेश करता है और चुंबक के समान मनुष्य को अपनी तरफ आकर्षित करता है। जेब भरी हो तो बाजार में जाने पर मनुष्य निर्णय नहीं कर पाता कि वह क्या क्या सामान खरीदे, क्योंकि उसे सभी सामान आराम सुख देने वाले प्रतीत होते हैं। लेकिन जादू का असर उतरते ही मनुष्य को फैंसी चीजों का आकर्षण कष्टदायक प्रतीत होने लगता है, तब वह दुखी होता है। बाजार में तो उसने बहुत सारी चीजों को देखा, ये भी ले लिया वो भी ले लिया, लेकिन घर आया और जब जेब देखी, बड़ा खर्च हो गया। और कुछ ऐसी वस्तुएं जो बस रखी ही हैं, किसी काम की नहीं है, तो दुख भी होता है कि यार सच में ऐसा नहीं करना चाहिए था, हमने ये क्यों कर दिया। ठीक है, तो मनुष्य को बाजार में मन को भरकर जाना चाहिए, क्योंकि जैसे गर्मी की लू में यदि पानी पीकर जाएंगे तो लू की तपन व्यर्थ हो जाती है। वाह, क्या उदाहरण दिया है कि जब हम बाजार में जाएं तो बाजार में मन को भरकर जाना चाहिए कि हाँ हम सिर्फ यही सामान लेकर आएंगे क्योंकि हमारे पास सब कुछ है। कैसे? जैसे गर्मी की लू में यदि हम पानी पीकर जाते हैं तो लू नहीं लगती। अधिक से अधिक पानी पीकर ही गर्मी में निकलते हैं ना, प्याज भी रख लेते हैं, कुछ तो हम सुविधाजनक ऐसी करते हैं जिससे हमें लू ना लगे। वैसे ही मन लक्ष्य से भरा होगा तो बाजार का आकर्षण व्यर्थ हो जाएगा। आंखें फोड़कर मनुष्य लोभ से नहीं बच सकता, क्योंकि ऐसा करके वह अपना ही अहित करता है। इसलिए हमें सोच समझ कर ही बाजारों की गिरफ्त में, मतलब गिरफ्त से बचना है और जितनी आवश्यकता है उतना सामान खरीदना है।
संसार का कोई भी मनुष्य पूर्ण नहीं है, क्योंकि मनुष्य में यदि पूर्णता होती तो वह परमात्मा से अभिन्न महाशून्य बन जाता। देखो, कोई भी मनुष्य पूर्ण नहीं है, क्योंकि मनुष्य में यदि पूर्णता होती तो परमात्मा से अभिन्न महाशून्य बन जाता था। अपूर्ण होकर भी हम मनुष्य हैं। मनुष्य अपूर्ण है क्योंकि सब कोई भी ऐसा मनुष्य नहीं जो पूर्ण हो, जो बिल्कुल पूरी तरह से सेटिस्फाइड हो। किसी को किसी चीज की कमी है तो किसी को किसी धन दौलत सब कुछ है, लेकिन आत्मा का सुख नहीं है। किसी के पास आत्मा का सुख है तो धन का सुख नहीं है। किसी के पास धन और आत्मा सब कुछ है तो शरीर का स्वास्थ्य का सुख नहीं है। अर्थात कोई भी मनुष्य पूर्ण रूप से संतुष्ट तो इस दुनिया में नहीं है। तो ये सोचना तो व्यर्थ है कि अरे भाई देखो वो कितने अच्छे हैं, हम तो ऐसा है। कभी भी अपनी किस्मत को हमें कोसना नहीं है। जो जीवन हमें प्रभु ने दिया है उसको बहुत अच्छे से जीना है, दिल खोल कर जीना है, खुशी खुशी जीना है, हर एक मुसीबतों का सामना करके जीना है। हाँ, बेकार की चीजों से बचना है, व्यर्थ की पैसा या फिजूल खर्ची से हमें अवश्य बचना है। सत्य ज्ञान सदा इसी अपूर्णता के बोध को हमें गहरा करता है तथा सत्य कर्म सदा इस अपूर्णता की स्वीकृति के साथ होता है। लेखक एक चूर्ण बेचने वाले, चूर्ण जो रहता है उसको चूरन भी कहते हैं। तो यहाँ पर उन्होंने एक और व्यक्ति के बारे में जिक्र किया है जो कि चूरन बेचते थे, सिर्फ चूर्ण, जैसे कायम चूर्ण है, कोई ये चूर्ण है, सिर्फ चूर्ण बेचते थे, उनको भगत जी कहते थे। ठीक है, तो एक चूर्ण बेचने वाले अपने भगत पड़ोसी के माध्यम से कहते हैं कि उन्हें चूर्ण बेचने का कार्य बहुत समय हो गया है। वो अपना काम सिर्फ और सिर्फ अपना जीवन चूर्ण बेचकर ही चलाते हैं। लोग उन्हें चूर्ण के नाम से बुलाते हैं। यदि वे व्यवसाय अपनाकर चूर्ण बेचते तो अब तक मालामाल हो जाते। अर्थात जो भी चूर्ण उनका रहता है वो बहुत ही लाभकारी और फायदेमंद होता है, लेकिन उन्होंने कभी भी चूर्ण को व्यवसाय समझकर तो नहीं अपनाया। वो सिर्फ क्या करते हैं, अपने चूर्ण को अपने आप पेटी में रखकर बेचते हैं और केवल 6 आने की कमाई होने पर बाकी चूर्ण बच्चों को मुफ्त में बांट देते हैं। ऐसा कोई कर सकता है क्या? उनका लक्ष्य रहता है कि सिर्फ कितनी कमी हो, 6 आने की कमाई, 6 आने की कमाई मतलब मान लीजिए 6 रुपए मान लो, यदि आना नहीं समझ, 1 आना, 2 आना, 3 आना, फिर 100 आना, 16 आना, ठीक है, तो 6 आने की कमाई का वो लक्ष्य लेकर चलते थे। यदि उनका चूर्ण 6 आने का बिक चुका है तो बाकी यदि चूर्ण बचा हुआ है तो उसको वो फ्री में बांट देते थे, बच्चों को दे देते थे, फिर उस चूर्ण को वो नहीं रखते थे। समझ में आया? अभी इसी तरह से यदि कोई भी व्यक्ति सोचे कि अब मैंने इतना बेच दिया है, अब मैं सबको ऐसा ही दे दूं, तो ऐसा तो कोई कर नहीं सकता था। भगत जी ऐसा ही करते थे, वो केवल 6 आने की कमाई होने पर बाकी चूर्ण बच्चों को मुफ्त में बांट देते थे। ऐसे भी कुछ व्यक्ति होते हैं क्या? हाँ, लेखक ने बताया है। लेखक बताते हैं कि सेठ भगत पर बाजार का जादू थोड़ा सा भी नहीं चला। अर्थात ये जो भगत जी थे, सेठ भगत जी पर इस बाजार का या दिखावटी दुनिया का जादू नहीं चला। बाजार उनको अपनी गिरफ्त में नहीं ले सका और वो अपने तरीके से जीवन यापन करते हैं।
वह जादू से दूर, पैसे से निर्मोही बन मस्ती में अपना कार्य करता रहता है। एक बार लेखक सड़क के किनारे पैदल चला जा रहा था कि एक मोटर उनके पास से धूल उड़ाती गुजर गई। अब क्या हुआ, जब लेखक सड़क के किनारे पैदल जा रहे थे तो एक मोटर उनके पास से धूल उड़ाती चली गई। उनको ऐसा लगा कि यह मुझ पर पैसे की व्यंग की शक्ति चलाकर गई हो। कोई पैदल चलता है तो कोई बाइक वाला बड़े हूं शन्न से चला जाएगा, यदि कोई बाइक वाला है तो कार वाला ऐसे जाएगा जैसे उसी की सड़क हो। <laughs> अधिकतर डायलॉग्स भी सुनने को मिले, क्या तुम्हारी सड़क है भाई, ऐसे डायलॉग भी सुनने की, साइड तो दे दो, ऐसे समझ रहे हो कि कार में बैठो पूरी सड़क तुम्हारी हो। तो ऐसा ही लेखक को भी लगा कि यह मुझ पर पैसे की व्यंग शक्ति चलाकर गई हो कि उसके पास मोटर नहीं है, क्योंकि लेखक पैदल जा रहे थे और वो मोटर बाइक से जा रहा था। लेखक के मन में भी आया कि उसने भी मोटर वाले माँ बाप के यहाँ जन्म क्यों नहीं लिया, और ऐसी हीन भावना आ गई मन में। लेकिन ये पैसे की व्यंग शक्ति उस चूर्ण बेचने वाले व्यक्ति पर नहीं चल सकती थी। वो अपने आप में पूर्ण रूप से संतुष्ट था, बहुत अच्छे से अपना कार्य करता था। लेखक को बाजार चौक में मिले, बाजार पूरा सजा हुआ था, लेकिन उसका आकर्षण भगत जी के मन को नहीं भेद सका, जो अक्सर सभी व्यक्तियों को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। लेकिन एक व्यक्ति हैं भगत जी, जो कि सिर्फ अपनी पेटी में रखकर ही चूर्ण बेचते हैं और लक्ष्य सिर्फ इतना कि 6 आने की कमाई हो जाए, और 6 आने चाहे उनको सुबह के बिल्कुल 1 घंटे में कमाई हो जाए तब भी जितना चूर्ण दिया मुफ्त में दे दिया, चाहे सुबह से शाम हो जाए, 6 आने अर्थात 6 आने, उससे ज्यादा उनका कोई मतलब लक्ष्य नहीं रहता था और किसी भी तरह से बाजार का जादू उन्हें अपनी गिरफ्त में नहीं ले पाया था। तो हम अपने आप को नियंत्रित कर सकते हैं, हम ही हैं जो अपने आप को सही रास्ते पर चला सकते हैं, हम ही हैं जो हम अपने आप को हीरो बना सकते हैं, और हम ही हैं जो अपने आप को जीरो भी रख सकते हैं। हम ही हैं जो शिक्षक के द्वारा दी गई शिक्षा को प्राप्त करके अपने जीवन को अनमोल बना सकते हैं। हम ही हैं जो किसी भी बातों पर नजरअंदाज करके अपने जीवन को अपने तरीके से जी सकते हैं। ऐसा भी है कि देखो, कक्षा में 40-50 विद्यार्थी रहते हैं, सबको शिक्षक पढ़ाते हैं, तो कोई किसी का नाम तो छप जाता है और किसी का नाम छुप जाता है। ऐसा क्यों होता है कि कुछ लोग ही ऊंचाइयों को प्राप्त कर पाते हैं, बाकी लोग सब सामान्य भीड़ में शामिल हो जाते हैं? फर्क है स्वनियंत्रण, आत्मनियंत्रण, सेल्फ कंट्रोल। ठीक है, हमें अपने आप पर नियंत्रण करना होगा। इसलिए तो कहते हैं कि जो व्यक्ति अपने आप को नियंत्रित कर सकता है वो पूरी दुनिया को अपने कब्जे में रखने की या पूरी दुनिया पर विजय पाने की ताकत रखता है। सो प्रिय विद्यार्थियों, अपने आप को किसी भी तरह की गिरफ्त में मत आने देना, चाहे वो बाजार दर्शन हो, चाहे वो पाश्चात्य संस्कृति या वेस्टर्न कल्चर का हो, सब कुछ अपने तरीके से जीना है। जो आपके लिए बेहतर हो उसी को आपको करना है, होड़ में तो कभी भी नहीं लगना है। क्लियर?
वे बड़े स्टोर चौक बाजार से गुजरते हुए एक छोटे से पंसारी की दुकान से अपनी जरूरत का सामान लेकर चल पड़ते हैं। ठीक है, उनके लिए चांदनी चौक का आमंत्रण व्यर्थ दिखाई पड़ता है, क्योंकि अपना सामान खरीदने के बाद सारा बाजार उनके लिए व्यर्थ हो जाता है। बस वो तो जाते हैं, अपने काम की चीज उठाते हैं और चले जाते हैं, उन्हें बाजार अपनी ओर नहीं आकर्षित कर पाता। व्यर्थ। लेखक अंत में स्पष्ट करते हैं कि क्या करते हैं कि बाजार को सार्थकता वही मनुष्य देता है जो अपनी चाहत को जानता है, लेकिन जो अपनी इच्छाओं को नहीं जानते तो वे अपनी परचेजिंग पावर के गर्व में अपने धन से केवल एक विनाशक और व्यंग शक्ति ही बाजार को देते हैं। जो अपने परचेजिंग पावर के गर्व में, अर्थात धन दौलत के अभिमान में, ठीक है, कि मेरे पास धन है तो जो चाहिए खरीद लो, तो ऐसे में क्या होता है, विनाशक और व्यंग शक्ति ही बाजार को देते हैं। क्योंकि ऐसे में कहते हैं ना कि जिस वस्तु की खरीदारी ज्यादा होगी वो बाजार में ज्यादा आएगी। तो कौन सी वस्तुएं खरीदने की उनकी क्षमता ज्यादा है या महंगी होते हुए भी कौन सी चीज बिक रही है, तो जिससे तो लूटमार बढ़ेगी और सामान्य व्यक्ति है जो बेचारा ललचाई नजरों से देखता ही रहेगा। जिसके पास धन दौलत की कमी है वो उसी में सोच सोच कर बेचारा कभी कभी बहुत सारी हीन भावनाएं ग्रस्त हो जाती हैं। जैसे लेखक ने स्वयं बताया कि जब मैं पैदल जा रहा था तो एक बाइक वाला मुझ पर धूल उड़ाते चला गया, मुझे ऐसा लगा कि मैंने भी इस तरह से क्यों जन्म नहीं लिया कि मेरे हाथ में भी बाइक होती। सिंपल सा उदाहरण दिया है यहाँ पर, ठीक है। ऐसे मनुष्य ना तो बाजार से कुछ लाभ उठा सकते हैं और ना बाजार को सत्य लाभ दे सकते हैं। ऐसे लोग सद्भाव के हरास में केवल कोरे ग्राहक का व्यवहार करते हैं। सद्भाव से हीन बाजार मानवता के लिए विडंबना है और ऐसे बाजार का अर्थशास्त्र अनीति का शास्त्र है, अर्थात इकोनॉमिक्स या अनीति। तो यदि बाजार में सिर्फ और सिर्फ ऐसी ही चीजों का विक्रय हो जो सिर्फ धनी व्यक्ति ही खरीद सकता है, तो बेचारा मध्यम वर्ग या जो लोअर क्लास है वो किस तरह से अपना जीवन यापन करेगी। और ऐसा अक्सर हो रहा है जिससे समाज में विषमता बढ़ रही है। बाजार में तरह तरह के ऐसे प्रसाधन उपकरण आ रहे हैं कि सामान्य व्यक्तियों तक तो मतलब उनकी तो वहां तक नजर भी नहीं जाती, ये है तो वैसा है। फिर उनको उपेक्षा की दृष्टि से देखा जाता है, उनको कंपेयर किया जाता है, उनके मन में और हीन भावना की ग्रंथि जन्म ले लेती है, जिससे क्या होता है, अर्थशास्त्र नहीं अनीति का शास्त्र है, अन्याय का शास्त्र है। तो यहाँ पर बाजारों को कौन भला कंट्रोल कर पाया है, it's better कि हम अपने आप को ही कंट्रोल में कर लें, ठीक है। आशा करती हूँ बहुत ध्यान से आपने बाजार दर्शन चैप्टर को सुना भी है। जैनेन्द्र जी द्वारा रचित इस पाठ के मूल्य या जो सार है या उद्देश्य है उसको भी जानना है कि किस तरह से हमें जो आवश्यक है उन चीज़ों को अवश्य हमें खरीदना है, लेकिन किसी भी तरह से लालच के फंदे में नहीं फंसना है, लालच में कदम नहीं रखना है। यदि लालच के दलदल में हम फंस गए तो निकलना बाहर बहुत मुश्किल हो जाएगा। प्रिय विद्यार्थियों, अपने लक्ष्य पर केंद्रित रहिए, जितनी आवश्यकता है उतना सामान लीजिए और बिल्कुल अपने लक्ष्य पर फोकस्ड होकर आगे बढ़िए। मैग्नेट ब्रेन्स आप सबके लिए ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन 100% फ्री अर्थात 100% फ्री प्रोवाइड करता है। हिंदी मीडियम कक्षा 7वीं से 12वीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन, अंग्रेजी मीडियम किंडरगार्टन से कक्षा 12वीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन, साथ ही साथ सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के वीडियोस जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank insurance और बुक्स और ई बुक्स भी अवेलेबल हैं। लिंक दी है आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देखिए, जानिए और तैयार रहिए क्योंकि बेस्ट क्वालिटेटिव एजुकेशन है आपके लिए। हमेशा बने रहिए, हर एक विषय के वीडियोस देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए ताकि सभी तक ऑनलाइन फ्री बेस्ट एजुकेशन पहुंच सके। यही हमारा लक्ष्य है कि आप अपने लक्ष्य तक पहुंचे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bazar darshan से दूर रहिए, अपने आप को नियंत्रित रखिए। Bye bye, thank you so much.